नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके आस्क प्रेप चैनल पर जहां हम भारतिय सम्विधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेदों पर चर्चा करते हैं। आज के वीडियो में हम बात करेंगे भारतिय सम्विधान के उस अनुच्छेद की जो हमारे मौलिक अधिकारों की सुरक्षा में एक एहम भूमी का निभाता है अनुच्छेद 12 हा। इस वीडियो में हम कवर करेंगे। अनूछेद 12 का परिचय राज्य की परिभाशा अनूछेद 12 का दाइरा न्यायिक व्याख्याय और महत्वपूर्ण नजरिये और सबसे महत्वपूर्ण अनूछेद 12 का मौलिक अधिकारों पर क्या प्रभाग परता है। चलो दोस्तों, अब बढ़ते हैं हमारे पहले पॉइंट की और भारतिय सम्विधान के अनुछेद 12 का परिचेंग। अनुछेद 12 सम्विधान के भाग 3 में पहला अनुछेद है, जो मौलिक अधिकारों से संबंदित है। यहां राज्य शब्द की परिभाशा करता है, जो महत्वपूर है क्योंकी केवल राज्य की गतिविधियों को ही मौलिक अधिकारों के उलंगन के रूप में चुनौती दी जा सकती है, जो अनुछे 14 से 35 के तहत आते हैं। यह समझना जरूरी है कि राज्य क्या है, ताकि यह जाना जा सके कि मौलिक अधिकारों को किसके खिलाफ लागो किया जा सकता है। अब दोस्तों, बात करते हैं हमारे दूसरे पॉइंट की अनुछे 12 के तहत राज्य की परिभाशा। अनुछे 12 के अनुसार, राज्य, शब्द में शामिल हैं। भारत की सरकार और संसद यह संगिय सरकार की कार्यकारी और विधाई शाखाओं को संदर्भित करता है। प्रत्येक राज्य की सरकार और विधाई का इसमें राज्य स्तर की कार्यकारी और विधाई प्राधिकरण आते हैं। स्थानिय प्राधिकरण इसमें नगरपाली का पंचायत आदी जैसे स्थानिय निकाई शामिल है। अब बात करते हैं तीसरे पॉइंट की अनुच्छेद बारा का दाइरा ये पॉइंट काफी दिल्चस्प है क्योंकि यहां हमें बताता है कि राज्य की परिभाशा कितनी व्यापक है और इसके तहट कौन-कौन से निकाय आते हैं अनुच्छेद बारा में राज्य शब्द का व्यापक रूप से उलेक किया गया है और इसके दाइरे को विभिन्न न्याइक व्याख्याओं द्वारा स्पष्ट किया गया है भारत की सरकार और संसद इसमें केंद्रिय सरकार की नीतिया, कानून और कार्य शामिल हैं राज्य विधान मंडल और राज्य सरकारे इसमें राज्य सरकारों और विधाईकाओं की गतिविधिया आती हैं स्थानिय प्राधिकरन इसमें नगरपालिका, जिला बोड और अन्य निकाय आते हैं जो सरकारी कारियों का संचालन करते हैं अब दोस्तों बढ़ते हैं हमारे चौथे पॉइंट की तरफ अनुच्छित बारह की न्यायिक व्याख्याएं। राज्य की परिभाशा को समझने में कोर्ट के फैसले बहुत महत्वपूर्ण भूमी का निभाते हैं। तो चलिए कुछ ऐसे एहम केस देख लेते हैं जिनोंने राज्य की परिभाशा का दाइरा बढ़ाया है। राजस्थान बिजली बोड बनाम मोहनलाल 1967 इस मामले में फैसला दिया गया कि जिन निकायों को कानून द्वारा स्थापित किया गया है। वे भी राज्य माने जाएंगे। अजय हसिया बनाम खालिद मुजीब 1981 सर्वोच्च न्यायाले ने यह फैसला दिया कि कोई निजी निकाय जो सरकार द्वारा वित्पोशित और नियंत्रित हो उसे भी राज्य माना जा सकता है। प्रदीब कुमार बिस्वास बनाम भारतिय रासाइनिक जीव विज्ञान संस्थान दो हजार दो इस मामले में सपश्ट किया गया कि यदि कोई निकाय वित्पिय, कार्यात्मक और प्रशासनिक रूप से सरकार द्वारा नियंत्रित है, तो वहां अन्य प्राधिकरण के र अनुच्छेद बारा का असली महत्व समझाता है, क्योंकि यह हमारे मौलेक अधिकारों को सुरक्षित करने के लिए किस तरह काम करता है, इस पर निर्भर है। तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि आप आगे आने वाली और भी महत्वपूर्ण वीडियो मिस न करें। आगे आने वाली और भी महत्वपूर्ण वीडियो मिस न करें। आने वाली और भी महत्वपूर्ण वीडियो मिस न करें।